Hello cyber worms welcome back मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots और आज के इस वीडियो के अंदर हम हैक्टिविस्ट ग्रुप एनोनिमस के टॉप हैक्स के बारे में जानने वाले हैं। So without making any delay let's continue. तो सबसे पहले जान लेते हैं आखिर एनोनिमस है क्या। एनोनिमस को आप एक तरह का थिंकिंग मान सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पता नहीं चलता कि आखिर हैक कौन कर रहा है। यहाँ पर ये जो ग्रुप है ये क्या करता है कि जो भी गवर्नमेंट या फिर कोई भी ऐसा इंसान या फिर कोई भी पावरफुल पर्सन अगर कुछ गलत कर रहा है तो उसको डिजिटल पनिशमेंट देने का काम ये ग्रुप करता है। तो डिजिटल पनिशमेंट से आप समझ सकते हैं या तो उनके वेबसाइट्स को डाउन कर देता है या तो वो जो गलत काम कर रहे हैं उसको रोक देता है। तो यहाँ पर अब हम इन्हीं के टॉप फाइव हैक्स के बारे में जानने वाले हैं। तो यहाँ पर इस लिस्ट में सबसे पहले आता है जो कि है ऑपरेशन ट्यूनीसिया। इस अटैक में क्या था कि एनोनिमस के जो मेंबर्स थे वो सारी दुनिया में फैले हुए थे। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, इजिप्ट के जो वेबसाइट्स हैं, गवर्नमेंट वेबसाइट्स, उनको इन्होंने डाउन कर दिया और इसी तरह से सीरिया के अंदर इन्होंने प्रोटेस्ट मैसेज को वायरल कर दिया। यहाँ पर इन्होंने एक सॉफ्टवेयर भी वायरल कर दिया जिसकी मदद से एक एक पर्सन के पास इस प्रोटेस्ट का डिटेल्स जा रहा था। तो इस तरह से इस अटैक में एनोनिमस ने जो गवर्नमेंट थे उनके रीढ़ की हड्डी को ही तोड़ डाला था। और उसके बाद आता है प्रोजेक्ट चैनोलॉजी, जो कि सबसे पहला और सबसे वायरल इंसिडेंट है या फिर मान लो सबसे पहला एनोनिमस का हैक है, जो कि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में था, जो कि जनवरी 14, 2008 में हुआ था, जहां पर जो टॉम क्रूज है, जिसको कि आप लोग बहुत सारे लोग जानते होंगे, जो कि हॉलीवुड स्टार हैं, तो वहां पर उनका एक वीडियो था जो कि यूट्यूब पर वायरल हो गया था, जहां पर एनोनिमस ने क्या किया कि यहाँ पर एक वेबसाइट था जो कि है द चर्च ऑफ साइंटोलॉजी। तो यहाँ पर एनोनिमस ने क्या किया कि इस वेबसाइट पर डीडॉस अटैक किया। तो बेसिकली इस अटैक से क्या होता है कि यहाँ पर एक ही टाइम पर उस वेबसाइट पर इतने सारे पैकेटेज सेंड कर दिए जाते हैं, जिससे कि क्या होता है कि वो वेबसाइट डाउन हो जाता है और यहाँ पर कोई भी यूजर उसको एक्सेस नहीं कर पाता है। और उसके बाद आता है ऑपरेशन पेबैक, जहाँ पर एक तरह से मान लो कि डिजिटल वार चल रहा था एनोनिमस और उसके बाद जो पायरेसी के वेबसाइट्स हैं उनके बीच में। तो यहाँ पर क्या होता है कि एनोनिमस जो है वो जो पायरेटेड वेबसाइट्स हैं या फिर मान लो जो यूएस गवर्नमेंट ने वीजा और फिर क्रेडिट कार्ड्स के लिए जो वेबसाइट्स अलॉट की थी, तो बेसिकली एनोनिमस ने यहाँ पर क्या किया था, जो एंटी पायरेसी वेबसाइट्स होते हैं जो कि यूएस या फिर मान लो कि ऑस्ट्रेलिया या फिर इंग्लैंड ऐसे सारे कंट्रीज के अंदर उन सब पे अटैक किया था, जिसकी वजह से इन वेबसाइट्स को 5.6 मिलियन का लॉस झेलना पड़ता है। और यहाँ पर एनोनिमस के 30 मेंबर्स के नेम भी रिवील होते हैं। और उसके बाद आता है ऑपरेशन फ्री कोरिया, जहां पर एनोनिमस ने क्या किया था कि कोरिया के 32,000 कंप्यूटर्स को हैक कर लिया था, जिसकी मदद से क्या कर रहे थे कि जो साउथ कोरिया के किम जोंग उन है उनकी जो लीडरशिप है या फिर मान लो कि उनकी जो डिक्टेटरशिप है उसको डाउन करने के लिए एनोनिमस ने एक तरह का प्रोटेस्ट किया था। तो यहाँ पर जो कंपनीज थी उनको बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ा था और इसी तरह से उस टाइम पर बहुत सारे लोगों को इंटरनेट एक्सेस नहीं मिल पा रहा था कोरिया के अंदर। और फिर आता है ऑपरेशन सोनी, जहाँ पर एनोनिमस ग्रुप ने क्या किया था कि जो सोनी ग्रुप है उसके वेबसाइट्स पर अटैक किया था। यहाँ पर मेनली इनका एम था कि जो फाइनेंशियल गेन हो सकता है इस वेबसाइट से हम निकाल सके, और यहाँ पर इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनोनिमस ने ली थी। और यहाँ पर एनोनिमस की कोई भी लीडर ना होने की वजह से एनॉन ओप्स, जो कि एनोनिमस की ही एक ब्रांच है, उसने इसको डिनाई कर दिया कि ये अटैक हमने नहीं किया था। बट फिर भी यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बोला कि एनोनिमस एक तरह का थिंकिंग है, यहाँ पर आप अगर एनोनिमस रहते हैं, अपने आइडेंटिटी को हाइड कर सकते हैं, तो आप भी एनोनिमस हैं। तो यहाँ पर इसी तरह से अप्रैल 2011 में ऑपरेशन सोनी अटैक हुआ था, जहाँ पर कि कोई हैकर या फिर कोई hacking ग्रुप था जिन्होंने कि एनोनिमस का नेम लेकर के अटैक किया था। So guys this is all for today, मिलते हैं अब अगले सेशन में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you.